तो इस video में हम आप लोगों के और बहुत सारे क्वेश्चंस के जवाब देंगे। तो ये video भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये इसका Part 2 है video को हमारे पहले वाले का। आइए चलते। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Jeet Machine Tools में। तो ये video क्वेश्चंस और बहुत सारे हम इस video में लेंगे। काफ़ी सारे हमारे पास क्वेश्चन और भी आए हैं वो पहले video के बाद। तो ये video में और भी बहुत सारे क्वेश्चन लेंगे। तो आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन हो गए हैं, आप पूरे video देखना, ये video देखनी पूरी ज़रूरी होती है। आप पूरी video देखते नहीं हैं फिर आपको समझ नहीं आता, फिर आपको दिक्कत बनी रहती है। आप video पूरी देखा करिए, बहुत ज़रूरी होती है। video को स्किप मत करिए करिए, पूरी video देखा करिए। तो इस video में हम 10 क्वेश्चंस और ले रहे हैं। आइए पूरा उसका क्वेश्चन देखते हैं और उसका आंसर देते हैं आपको। आपके भी इसमें क्वेश्चन हो सकते हैं, तो ये देखिए। पहला क्वेश्चन जो है वो है कि मैनुअल मशीन लूँ तो ताकत तो नहीं लगेगी। देखिए मैनुअल मशीन में आपको पहले भी मैंने बताया था कि मैनुअल मशीन में दो क्वालिटी हैं, हल्की और बढ़िया वाली। अगर तो आप बढ़िया वाली लेते हैं तो उसमें ज़्यादा ताकत नहीं लगती है। ताकत किस में लगती है? जो होती है स्प्रिंग वाली मशीनें, जिनमें स्प्रिंग की वजह से बहुत ज़ोर लगता है काटने में, इसलिए वो सस्ती होती हैं बहुत ज़्यादा। बढ़िया होती हैं काउंटर वेट वाली मशीनें जो डबल डाइयाँ काटती हैं, उसके अंदर एफर्ट कम लगता है, वो स्प्रिंग वाला सिस्टम नहीं होता। वो वाली मशीन ले लीजिए, मैनुअल में आपको कोई ज़्यादा ताकत लगेगी ही नहीं, ज़्यादा ताकत नहीं लगती है। तो आप मैनुअल मशीन जो लेनी है, आप बढ़िया वाली मैनुअल मशीन लीजिए। दूसरा क्वेश्चन है कि हल्की शीट और बढ़िया शीट की क्या पहचान है। अब देखिए हल्की शीट और बढ़िया शीट में जो फ़र्क होता है वो आपको पकड़ करके भी पता चल जाता है। हल्की शीट जो होती हैं वो पकड़ में ही ऐसे मुड़ रही होती हैं, उसके अंदर दाग आ रहे होते हैं, वो पकड़ करके आपको पता चल जाएगा कि क्वालिटी ही हल्की है। जो बढ़िया शीटें होती हैं उसमें रबड़ की कंटेंट ज़्यादा होता है, वो अंदर से मजबूत होती हैं, उसको आप मोड़ करके भी देख सकते हो। ये भी एक तरीका सही होता है, लोग मोड़ करके चेक करते हैं। तो जब मोड़ते हैं तो लचक भी पता चलती है उसके अंदर, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी और उसके अंदर कितना रबड़ है वो भी पता चल जाता है। तो आप शीट पकड़ करके पहचान सकते हैं। बाकी अगर सही बंदे से शीट लेंगे तो आपको बता ही देगा। जो शीट सस्ती देगा आपको वो सस्ती शीट होती है, और जो बढ़िया थोड़ी रेट ज़्यादा देगा वो अच्छी क्वालिटी की होती है, आपको पकड़ करके पता चल जाएगा इसका। तीसरा क्वेश्चन आ रहा है कि प्रिंटिंग चप्पल की उतर जा रही है, लग नहीं रही प्रॉपरली, इसका लिए क्या करूं। देखिए प्रिंटिंग के लिए वैसे तो मैंने video एक पूरी बना रखी है, बट इसमें आपको मैं बता देता हूँ कि आप सिलिकॉन लगाइए। अगर आप सिलिकॉन नहीं लगा रहे हैं, सिलिकॉन लगाइए प्रिंटिंग करने से पहले। उससे क्या होता है, चप्पल में वो जो होता है प्रिंट वो जल्दी से नहीं उतरता है। सिलिकॉन के बिना लगाएंगे तो फटाफट उतर जाएगा, इसलिए शायद आपको दिक्कत आ रही होगी। प्रिंटिंग वाली हमारी video है, उसको जाके पूरा देखिए, पूरा समझ आ जाएगा। बाकी इस, इसके अंदर आप सिलिकॉन लगाएंगे फिर आपको दिक्कत ही नहीं आएगी।
चौथा क्वेश्चन है कि चप्पलों की शाइन कैसे बढ़ाएं, कैसे चमकीलीदार चप्पलें दिखें जब दुकान के पास लेके जाएं। तो चप्पलों के लिए शाइनर आता है, शाइनर ले लीजिए। उसको आपको जब पैकिंग करने से पहले या पन्नी से में डालने से पहले आपको उस शाइनर को लगाना है। उससे क्या होता है, उस उसकी जो शाइन है वो मेंटेन रहती है। अब ऐसे अगर आप उसको खुले में रख दोगे, उसको शाइनर नहीं लगाओगे, तो वो उसकी जो अट्रैक्शन है वो कम होती रहती है, उसकी लुक डाउन होती रहती है। शाइनर केमिकल की वजह से उसकी लुक बनी रहती है। फिर जब वो आप लेके जाते हो दुकानदार के पास तो उसको चमकते हुए दिखती है, तो वो काफ़ी अच्छी लगती है। इसलिए शाइनर का इस्तेमाल करने लग चाहिए आप। पांचवा क्वेश्चन है कि margin कितना रखना सही होगा। <clears throat> देखिए, margin के लिए आपको मैंने पहले भी कई बार बताया, margin डिपेंड करता है बंदे टू बंदे पे जिस पे आप लेके जा रहे हो। अगर तो आप दुकान पे लेके जा रहे हो तो margin आप आठ रुपये से दस रुपये रख सकते हो। अगर तो आप होलसेलर पे लेके जा रहे हो तो दो तीन रुपये से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। अगर ठेले वालों पे जा रहे हो तो भी आप सात आठ रुपये तक ले सकते हो। और अगर आप डायरेक्ट बेचने जा रहे हो बाज़ारों में तो आप पंद्रह रुपये बीस रुपये तक ले भी सकते हो। और अगर आप Embossing वाली चप्पलें बनाते हो बढ़िया, तो उसके अंदर पच्चीस रुपये बीस रुपये मिल सकते हैं। वैसे आपको हम सजेस्ट करेंगे कि margin शुरू में कम रखें, उससे आप जल्दी से सेट हो जाएंगे। शुरू में सेल पे ज़्यादा ध्यान दें, margin पे थोड़ा सा कम ध्यान दें, अपने आप आपके margin निकल जाएंगे। जब सारा माल आपका बिक जाएगा एक दिन का, तो अपने आप आपको प्रॉफिट आपका दिख जाएगा। तो ध्यान अपना सेल्स की तरफ लगाएं। छठवां क्वेश्चन है कि दुकानदार को कैसे अपने माल जल्दी से बेचें। इसके लिए भी मैंने आपको ये video बना रखी है मार्केटिंग की, उसमें देख सकते हो। बाकी दुकानदार को अगर आप माल जल्दी से बेचना चाहते हो तो आप पहले तो अपनी सही शीट दीजिए, अच्छी क्वालिटी की chappal बना के जाइए, ब्रांडिंग करिए, पेटी में बढ़िया से बॉक्स में पैक करके दीजिए, सुंदर लगेगी तो उसको जल्दी से आप बेच सकते हो। उसको पहले जान बेचने से पहले उसके पास एक बार आप ग्राहक बन के भी जा सकते हो, उसको देख सकते हो क्या क्या रेट में वो बेच रहा है, उसी हिसाब से अपनी chappal को आप प्रेजेंट कर सकते हो। तो इस तरीके से करिए, दुकानदार को चीज़ बढ़िया देना। अगर आपको शुरू में वो सस्ता मांग रहा है तो उसको बोल दो भाई सस्ती की गारंटी नहीं होती, बढ़िया चीज़ लीजिए, लंबी चलेगी। उसको अगर आप बढ़िया दोगे और वो अच्छी चलेगी तो आपका वो ग्राहक बन गया। अगर आपने गलत चीज़ दे के उसको बेच दिया फिर आपको ऑर्डर दोबारा नहीं आएगा। इसलिए दुकानदार को अगर लंबा जुड़ना चाहते हो तो उसको हमेशा High quality वाली चीज़ दीजिए ताकि वो आपसे लंबा जुड़ जाए। सातवां क्वेश्चन है कि Embossing वाली chappal कैसे बनाते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि Embossing वाली चप्पलें कई लोग नहीं बना रहे हैं। Embossing वाली चप्पलें के अंदर आपको करना क्या होता है, छोटे छोटे पत्ते मिल जाते हैं अलग अलग डिज़ाइंस के, पेयर फॉर्मेट में, सुंदर सुंदर काफ़ी अलग अलग डिज़ाइन में, लेडीज़ एंड दोनों के। तो वो पत्ते ले लीजिए, तेईस तेईस रुपये के पत्ते हैं। फिर उसके नीचे एक ब्लैक शीट होती है जो तीन सौ रुपये के आसपास या पाँच अलग अलग क्वालिटी की होती है, तीन सौ की पाँच सौ की अलग अलग होती है, वो ले लीजिए। उसको फिर बड़ी शीट को उसके अंदर चिपका करके आपको बनानी है chappal को। इसके अंदर आपका चिपकाने का एक पेस्टिंग का प्रोसेस जुड़ जाता है।
इसके अंदर अगर आप ये थोड़ी सी मेहनत फालतू कर सकते हैं तो आपको पैसे इसके ज़्यादा मिलेंगे, क्योंकि इस ऑर्डिनरी चप्पल कोई भी बना लेगा, इसको बनाने के लिए थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा लगती है, तो इसमें मार्जिन ज़्यादा मिल जाते हैं आपको। इसलिए हम बोलते हैं Embossing वाली चप्पलें आप बनाइए, ज़रूर बनाइए, काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है। आठवां क्वेश्चन है कि चप्पल के साइड पे डिज़ाइन कैसे बनाएं। हाँ, ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है कि चप्पलों पे डिज़ाइन साइड में भी आप बना सकते हो। चप्पलों के डिज़ाइन का मतलब है जैसे साइड में आपने देखा होगा कई बार खांचा लगा होता है, कई बार चप्पल में राउंड बना होता है, कई बार जिगजैग भी बना होता है। ये इससे क्या होता है कि थोड़ी सी चप्पल में आप मेहनत ज़रूर बन जाती है, पर ये चप्पल सुंदर बहुत बनती है। अब इसको बनाएं कैसे, इसके लिए एक मशीन आती है अलग से, टेबल वाली मशीन होती है, ऊपर डाई लगती है, उससे घुमा करके चप्पल को उसके अंदर डिज़ाइन आता है। ये अभी शुरू में अगर नहीं करना चाहते तो आप नहीं करिए, थोड़ा सा बेसिक चप्पलों पे Embossing वाले तक कभी कर लीजिए, क्योंकि शुरू में एकदम से ज़्यादा मुश्किल भी नहीं करना चाहिए। तो एक बार इसको आप नेक्स्ट प्रोसेस पे करिएगा, पहले आप बेसिक पे थोड़ा सा हाथ बिठा लीजिए। इसकी मशीन भी हमसे मिल जाएगी तो हमसे ले सकते हो। अभी आप बेसिक पे पहले हाथ बिठाइए, इसमें आप बाद में आइए। नौवां क्वेश्चन है कि प्रिंटिंग वाली शीटें लूँ या प्लेन शीट पे प्रिंट करूँ। देखिए दोनों का अपना अपना फ़ायदा है। अगर अभी शुरू में आप प्रिंटिंग के झमेलों में नहीं पड़ना चाह रहे, प्रिंटिंग का आपको करने का नहीं मन, तो प्रिंटिंग वाली शीटें आ जाती हैं, जैसे टाइगर प्रिंट की आती है, दाने वाली शीट होती है, कलरफुल शीट आ जाती है, उसको बहुत ही आसान है, उसको बनाया और काटा बेचा। प्रिंटिंग वाले में आपको प्लेन शीट के ऊपर प्रिंट करना होता है कुछ भी चीज़, तो दोनों के अपने अपने फ़ायदे हैं। प्रिंटिंग वाली शीट कर ले सकते हैं तो वो ले लीजिए, प्रिंटिंग कर सकते हैं तो और बढ़िया है, क्योंकि प्रिंटिंग में पैसे आपको थोड़े ज़्यादा मिल सकते हैं। दोनों का अपना अपना फ़ायदा है। माल जैसे मैंने आपको बताया था मिक्स ले लेना, तो मिक्स माल ले लेना, दोनों का थोड़ा थोड़ा माल लेके आप शुरू कर सकते हो। दसवां क्वेश्चन है कि अगर सीधा माल बेचना चाहें तो क्या-क्या तरीके होते हैं। देखिए सीधा माल बेचने का क्या मतलब है, आप जैसे किसी को दुकानदार होलसेलर या कहीं पर ठेले वाले के पास नहीं जाना, उसको अपना माल लेना है और जाके खुद खुद जाके आके बेचना है या किसी बंदे के थ्रू बेचना है, ये इसका तरीका होता है। इसको डायरेक्ट माल बेचना कहते हैं। इसके बहुत सारे तरीके हैं, जैसे आपको बताया मैंने, आप खुद भी जाके बेच सकते हो। कोई गाड़ी बाइक लेके आप घर घर निकल जाइए, उसको माइक पे उसको बोलिए कि चप्पलें चप्पलें करके बोलिए, कोई म्यूज़िक लगा के जा सकते हो, कुछ लोग बाहर अपने आप अट्रैक्ट हो सकते हैं आपसे आगे, तो इस तरीके से भी कर सकते हो। काफ़ी अच्छी चीज़ है ये। आप किसी अगर खुद नहीं करना चाहते तो कोई बंदा रख लीजिए, बहुत सारे आजकल तो बेरोज़गारी काफ़ी है, तो बेरोज़गार कोई बंदा हो जाए उसको भी रोज़गार मिल जाएगा। आप उसको दिहाड़ी दे देना हर चप्पल पे, उसको प्रॉफिट दे देना, तो वो माल जगह जगह जाके बेच सकता है। तो ये डायरेक्ट बेचने वाली चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, इसमें आपको मार्जिन बहुत ज़्यादा मिलते हैं। ऑर्डिनरी तरीके में आप दस रुपये कमा लेंगे, इसमें आपको बीस बीस रुपये पच्चीस पच्चीस रुपये मिलते हैं, क्योंकि डायरेक्ट आप मैन्युफैक्चर टू कस्टमर जाता है तो उसमें मार्जिन दुकानदार का हट जाता है, आपको ज़्यादा मार्जिन मिलता है। ये चीज़ अगर करना चाहते हैं तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है, कोई इसमें आपको बहुत मार्जिन मिल सकता है, तो ये ट्राई करके देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया चीज़ है ये भी।
तो ये जो क्वेश्चंस हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और इससे काफ़ी बंदों के डाउट्स क्लियर होंगे, क्योंकि बहुत सारे बंदों के अंदर क्वेश्चंस होते हैं, कई पूछते नहीं हैं। तो ये एक जनरल इंक्वायरीज ही हैं, जो जनरल क्वेरीज होती हैं, सबकी जनरल क्वेरी ही है ये। तो आप ये चीज़ों पे ध्यान दीजिए, अगर आपके भी ऐसे कोई सवाल थे तो आपको अपना जवाब मिल गया होगा। अगर फिर भी आपके अंदर कोई डाउट रह गया है तो हमारे को आप नीचे कमेंट में बता सकते हो। बाकी किसी भी तरीके की मशीन चाहिए हो आपको, शीट्स चाहिए हो, कोई भी सामान चाहिए हो, किसी भी तरीके की कुछ रिक्वायरमेंट हो तो हमें आप कांटेक्ट करिए। हमारे पास हर तरीके का सामान है, हमारी कंपनी पचास साल पुरानी है, हमारे पास एशिया अवार्ड है, हर चीज़ हमारे पास मिल जाती है। हम लोगों के नंबर नीचे फ्लैश हो रहे होंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमारे नंबर हैं। आप लोग हमसे लेंगे, आपको हम सही माल देंगे, सही रेट पे देंगे, आपको हम सही गाइड करेंगे, उसमें आपको दिक्कत कम होगी, ये इंश्योर करेंगे, आपको पूरा मार्केटिंग आइडिया देंगे। हम लोग के पास काफ़ी नॉलेज है, आपसे पूरी शेयर करेंगे। तभी आपको कहते हैं सही से माल लीजिए, क्योंकि तभी आपको सही से गाइड होती है। तो अगर आप सही गाइडेंस लेना चाहते हो, सही चीज़ लेना चाहते हो, तो हमसे बेझिझक कॉन्टैक्ट करिए। बाकी आपको कोई भी तरीके के क्वेश्चन हो, कुछ भी पूछना रह गया हो, कोई क्वेश्चन ऐसा हो जो रह गया हो आपका रह गया हो पूछना, तो हमें आप नीचे कमेंट में पूछिए, हमारे को आप कॉल करके पूछ सकते हो। बाकी ध्यान रखिए अपना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, ध्यान रखें।